गुड मॉर्निंग क्लास फर्स्ट बेटा आज है हमारा Hindi का टर्न। तो Hindi में लास्ट वीक हमने पढ़ा था चैप्टर नंबर फोर पत्ते ही पत्ते। तो मैंने आपको इसकी क्या दी थी? राइटिंग करने के लिए दी थी। आज हम करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर। तो इसका फ़र्स्ट क्वेश्चन है, प्रश्नों के सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। ठीक है तो फ़र्स्ट ऑप्शन क्या है इसका? दो रंग वाले पत्ते में कौन कौन से रंग मिले हुए थे? ठीक है, जो दो रंग वाला पत्ता था, जो मैंने आपको लेसन रीड करवाया था, ठीक है, उसमें आप देखोगे, उसमें दे रखा है कि दो रंग वाला जो पत्ता था, उसमें कौन कौन से रंग मिले हुए थे। मैं आपको दिखाती हूँ बुक में। ये है, देखो, एक पत्ता पीला और कत्थई रंग का था। तो कैसे आए? दो कलर आए ना, एक कैसा कलर आया? एक पीला रंग आया और एक कत्थई रंग का आया। ये दे रखा है ना, इधर क्या है? पीला है, आधा पत्ता पीला है और आधा रंग, आधा पत्ता कैसा है? कत्थई रंग का है, ठीक है। तो इसमें दे रखे हैं ऑप्शन। फर्स्ट पहला का है पीला, कत्थई, हरा या लाल, गुलाबी या नीला, सफ़ेद या हरा, ठीक है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? का वाला, ठीक है, फर्स्ट वाला का वाला ऑप्शन सही होगा। तो आपको क्या करना है, इसको टिक करना है, ठीक है। ये थ्री ऑप्शन इसमें दिए गए हैं और दो ऑप्शन भी आपको ऐसे ही करने हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, सही कथन पर सही और गलत पर गलत का निशान लगाइए, ठीक है। दीदी ने बच्चों को गोला बनाकर बैठने को कहा, सही था या गलत था? बोला था दीदी ने या नहीं बोला था? मैंने आपको लेसन रीड कराया था, तो उसमें से आप बुक में देख के इसको सही और गलत का टिक करोगे। थर्ड क्वेश्चन है, कोष्टकों में दिए गए शब्दों की सहायता से रिक्त स्थान भरिए। यानी कि ये जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं, इनकी सहायता से आपने क्या करना है, जो ये खाली जगह है इसको भरना है, इसको फिल करना है, ठीक है। तो पहला क्या है, सभी बच्चे डैश बनाकर बैठ गए। सारे बच्चे क्या बनाकर बैठे थे? सीधी रेखा बना के बैठे थे या गोला बना के? गोला बना के बैठे थे ना, दीदी ने बोला था क्या, गोला बनाकर बैठो। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? गोला। आपको ये गोला यहाँ पर से यहाँ पर लिखना है, ठीक है। जो ये डैश दे रखा है यहाँ पर आपने ये लिखना है, सीधी रेखा नहीं लिखनी है, केवल एक ही ऑप्शन लिखना है, ठीक है। वैसे सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है एंड फिफ्थ है, ठीक है बेटा। फोर क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए, ठीक है। तो फर्स्ट है हमारा, दीदी ने कहाँ से कहाँ तक की गिनती की? यानी कि जो लड़की थी, दीदी थी, उसने कितने तक की गिनती बोली थी, ठीक है, उसका आंसर आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। गिनती शुरू करने से पहले दीदी ने बच्चों को क्या करने के लिए कहा था, ठीक है। अभी ये ऊपर भी आया था कि जब गिनती शुरू करने से पहले दीदी ने उनको क्या करने के लिए कहा था? ठीक है, वो भी आपको यहाँ पर लिखना है। पाँच बोलने से पहले ही लड़की ने क्या किया? जो लड़की थी, एक लड़की थी, उसने क्या किया? पाँच, दीदी के पाँच बोलने से पहले ही क्या कर लिया था वो? वो आपको लिखना है, ठीक है। क्या किया था? बैठ गई थी, धड़ाम से बैठ गई थी, ठीक है। दीदी के पास किस किस आकार के पत्ते थे? ठीक है, फिफ्थ वाला क्वेश्चन है, बच्चों ने किन किन रंगों के पत्ते देखे? और सिक्स क्वेश्चन है, पत्तों को छूकर बच्चों ने कैसा महसूस किया? तो ये आज आपके लिए फोर क्वेश्चन है इसके, इस वाले लेसन के, तो ये आपको कंप्लीट करने हैं, ठीक है बेटा। और इनमें से जो ये पत्ते हैं, इनमें से पांच, सिर्फ पांच प्रकार के पत्ते आप बनाओगे, ठीक है। इसमें से क्या बनाओगे आप? पांच प्रकार के पत्ते बनाओगे, ठीक है। और पांच प्रकार के पत्ते बनाओगे और दो क्वेश्चन करोगे, ठीक है। आज के लिए आपके लिए होमवर्क है।